जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ Acharya Sandhya Saxena, maalaxmijyotishadhyatmik sansthan love solution by sandhya Saxena, sandhya Saxenaastro की तरफ से आज मैं आपको एक उपाय बताने आई हूँ। यदि आप किसी खास चीज़ को पाना चाहते हैं और उसकी इच्छा रखते हैं और आप वो चाह रहे हैं कि बहुत टाइम से वो काम आपका पूरा नहीं हो रहा है, तो आपको सिर्फ इतना करना है, एक गुलाबी रंग का एक पेपर लेना है। उस गुलाबी रंग के पेपर पे आपको अष्टगंध की गंध से, अनार कलम की कलम से या चमेली के पेड़ की कलम से आपको आपकी जो भी इच्छा है उसको वहाँ लिख देना है। और लिख देने के बाद आप किसी को भी थोड़े से पैसे देकर या थोड़ा सा किसी को बोलकर उस लिखे हुए पेपर को थोड़ा सूखने के बाद आपको एक धागे के सहारे बांधना है। और धागे के सहारे बांधने के बाद आपके घर के आसपास में जो सबसे ऊंचा पेड़ हो, दरख्त हो, और अगर वो पीपल का हो, बरगद का हो या किसी और अच्छे इसका पेड़ हो, वहाँ पे जाके आपको उस पेड़ को बांध के आना है, जो भी आपने कुछ लिखा हुआ है। और आप उसको बांधने के बाद लिखकर जो आपने रखा हुआ है उसको अपने दिमाग में रखना है, क्योंकि आपने जो भी कुछ उस पर लिखा था वो आपको हमेशा याद रहना चाहिए। और उसको आप खुद ही बांध सकते हैं। यदि आपको लगता है कि इतने ऊंचे पेड़ पे आप नहीं चढ़ सकते हैं तो आप इससे किसी से बंधवा भी सकते हैं। अगर आप बहुत ऊंची डाल तक नहीं बांध सक पा रहे हैं और आपके पास बंधवाने के लिए भी कोई व्यक्ति नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आप उस पेड़ की किसी नीची डाली पे उसको बांध दें, लेकिन कोशिश करना कि उसको कोई तोड़ ना ले, कोई इसको फाड़ के फेंक ना दे। इसलिए मैंने आपसे कहा था थोड़ा सा ऊपर बांधिएगा। जैसे जैसे वो चीज़ हिलेगी हवा के द्वारा, वैसे वैसे एनर्जी काम करती है। हमारी यूनिवर्स जो है पंच तत्वों से बनी हुई है, जैसे कि आप जानते हैं। और हमारी किसी भी मनोकामना को पूरा करने के लिए अग्नि तत्व होता है, वायु तत्व होता है, जल तत्व होता है, आकाश तत्व होता है, पृथ्वी तत्व होता है। यही पांच जो तत्व है वो हमारी किसी भी वशीकरण, किसी मनोकामना, किसी सम्मोहन की कामना, वस्तु की कामना को पूर्ण करती है। जब भी हम किसी बात को लगातार यूनिवर्स में भेजते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हमारी उस अमुक मनोकामना को ईश्वर पूरा कर दे, तो उस समय प्रकृति विभिन्न तरीकों से हमारे उस कामना को पूरा करने के लिए इन पांच तत्वों की ही हमें मदद देती है। तो जब भी याद रखिए, आपको अगर कोई भी मनोकामना अपनी पूरी करनी हो, यदि इन पांचों तत्वों में से एक भी तत्व आपकी उस मनोकामना में शामिल नहीं है तो आपकी मनोकामना कभी भी पूरी नहीं होती है। जैसे कि आकाश, लगातार चैंटिंग करने से या मंत्रों का उच्चारण करने से आपकी बात आकाश तक पहुंचती है और वो आकाश तत्व से यूज़ होता है, यानी कि लगता है। जो लोग धरती पे पूजन पाठ का कार्य करते हैं, गार्डनिंग का काम करते हैं या दबाने का काम करते हैं या ज़मीन पे होम करते हैं यानी कि हवन वगैरह करते हैं तो पृथ्वी तत्व उस कार्य में मदद करती है। जैसे पेड़ का कोई उपाय है तो पृथ्वी तत्व काम करता है। जब आप किसी चीज़ को जलाते हैं, जैसे हवन करते हैं, तो अग्नि तत्व काम करता है। और जब आप किसी चीज़ को पानी में बहा देते हैं तो जल तत्व काम करता है। इस तरह से पांचों तत्वों के अपने अपने काम होते हैं। इसी तरह से जब किसी चीज़ को बोलकर हवा में फूंक देते हैं तो वायु का तत्व भी काम करता है। जब आप किसी चीज़ को लिखकर जला देते हैं और अपनी बात को यूनिवर्स में भेजते हैं तो जला देने से वायु तत्व में वो चीज़ मिल जाती है। और जब हम कभी-कभी कहते हैं कि आप बात को उड़ा दो तो वो ऐसे काम करती है। तो मैं हूँ Acharya Sandhya Saxena, maalaxmijyotishadhyatmik sansthan की तरफ से। यदि आपको अपनी फ्री में रीडिंग करानी हो फोटो की, क्योंकि मैं एक Psychic Reader हूँ, और या फिर आपको मुझसे फ्री में ही माता बगलामुखी या काली का वो सॉरी माता बगलामुख सॉरी माँ जो कामाख्या है उनका या शनिदेव का लॉकेट, ये दो लॉकेट है, इनमें से कोई भी आपको मंगाना हो तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। किसी भी छोटी पूजा को बड़ी पूजा को करवाना है तो संपर्क कर सकते हैं। कुछ आश्रम में या किसी भी आश्रम में यदि आप पूजा पाठ अनुष्ठान के लिए दान देना चाहें तो आप दे सकते हैं। आप यहाँ हरिद्वार में किसी बड़े मंदिर में पूजा पाठ अनुष्ठान करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। आप अपने नवग्रहों की शांति के लिए भी संपर्क कर सकते हैं। और हमारी बहुत सारी सर्विसेज हैं। और अभी कोविड है तो जो लोग मुझसे मिलना चाहते हैं तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कुछ देर और रुक जाइए, कुछ दिन रुक जाइए, कोविड को ख़त्म होने दीजिए, फिर मैं आपसे ज़रूर मिलूँगी। तो आज के लिए इतना ही। और हाँ, मेरी खास गाइडेड मेडिटेशन होती है जिसके बारे में मैंने पहले भी बताया था, जिसको कर लेने से मात्र से बहुत से लोगों की मनोकामना पूरी हो हुई है, आप उसको भी करा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।